नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल everything hindi पर आपका। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं Binance की लॉन्च पैड पर एक टोकन अनाउंस हुआ है लिस्ट होने के लिए, और अभी एक हाल ही में कल भी एक लिस्ट हुआ है। तो ये जो दोनों लिस्ट हुए हैं, इन दोनों से आपके पास अगर BNB है, BUSDT है, C H C H Z token है या USDT है केवल, तो इन सबसे कैसे मैक्सिमम रिटर्न निकल सकता है उसके बारे में बात करूंगा। दूसरा हम बात करेंगे इन जो टोकन जो लिस्ट होते हैं उनके साथ कैसे आपको ट्रीट करना चाहिए, क्या आपको इसमें एंट्री लेनी चाहिए या नहीं। काफ़ी कुछ इनके बारे में डिटेल है मेरे पास जो हम आपको देंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों मैं हूं अजय और आज हम लोग बात करने वाले हैं Binance की लॉन्च पैड पर जो back to back tokens launch हो रहे हैं उनके पीछे रीज़न क्या है, और Binance के जितने सारे एडवांटेज हैं, कई सारे एडवांटेज हैं कि Binance नंबर वन एक्सचेंज है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ डिसएडवांटेज भी हैं और वो क्या हैं वो भी मैं बताऊंगा, क्योंकि Binance जितना बड़ा हाथी है इस crypto इंडस्ट्री का उतना ही ज़्यादा गोबर भी कर देता है कभी-कभी। तो अभी जिन टोकन के साथ इश्यूज़ होता है, पिछले कई सारे जो Binance की लॉन्च पैड पर आए हैं उसमें जो नए लोग होते हैं, जो न्यू बीज जिनको हम लोग बोलते हैं, जो बिल्कुल नए नए एंट्री लेते हैं, उनको लगता है ये टोकन बस अभी स्टार्ट हुआ है और ये स्टार्ट हुआ है और ये स्टार्ट ही रहेगा, लेकिन वहीं पर वो सारे ट्रैप में फंस जाते हैं और उनका पैसा फिर कई सारे महीनों के लिए ब्लॉक हो जाता है। तो इस वीडियो में मैं जो नया टोकन है उसके बारे में थोड़ा बहुत तो बताऊंगा ही, लेकिन ये भी बताऊंगा कि कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट रखना है आज के इस समय में, क्योंकि हर कोई दिखाता है कि नए नया लॉलीपॉप दिखाता है और फिर फंसा लेता है नए लोगों को। पुराने लोग तो जानते हैं कि हाँ ये ऊपर जाएगा और नीचे जाएगा, लेकिन उसी में बहुत सारे लोग फंसते हैं और वो फंसे ना, इसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि Binance बैक टू बैक इस समय लिस्ट कर रहा है और Binance का जो एक ही मोटिव है वो ये मोटिव है कि अपने BNB को 1200 डॉलर तक पहुँचाना है। वो इसीलिए हर दिन कुछ ना कुछ लॉन्च पैड पर अपने लॉन्च कर रहा है। तो अभी जो लॉन्च पैड पर अपने लॉन्च कर रहा है उस टोकन के बारे में बात कर लेते हैं, क्या कुछ लॉन्च किया है उसने। तो अभी ये हम अपनी Binance ऐप के अंदर आ गए हैं और यहाँ पर हमने जो खोला है अपना लॉन्च पैड को खोला है। इस लॉन्च पैड में देखेंगे तो यहाँ पर Binance टोकन लॉन्च प्लेटफॉर्म और यहाँ पर FCP यानी कि जो इनकी एक पुर्तगाल की एक टीम है उसका इन्होंने एक fan token. अब इन fan token से मुझे पर्सनली कुछ इश्यूज रहते हैं, वो ये कि जिस तरीके से हर एक प्रोजेक्ट अपने बैकग्राउंड में काफ़ी सारे उसके यूज़ केस रखता है उस टोकन के, तब जाके वो सक्सेस होता है और तब जाके हम सबको रिटर्न मिलता है और हम सब लोग उस टोकन को संभाल के अपने स्पॉट में रखते हैं। लेकिन fan token के साथ क्या होता है, fan token एक हाइप तो लेता है लेकिन उसके बाद कोई यूज़ केस ना होने की वजह से वो धीरे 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 एकदम ब्लीडिंग करते करते डंप करने लगता है और फंस वो जाते हैं जो उनके फ़ैन तो हैं, लेकिन हर हर कोई अपना crypto करेंसी एक्सचेंज में पैसा जो डालता है वो इसलिए डालता है कि वो उसका फ़ैन है, इसलिए डालता है कि उसने सौ डाले हैं तो एक सौ बीस निकाले, हज़ार डाले हैं तो बारह सौ निकाले, एक लाख डाले हैं तो एक लाख बीस हज़ार निकाले, यानी कुछ ना कुछ प्रॉफिट के लिए निकालता है। तो यहाँ पर fan token के साथ इश्यूज़ यही है कि कोई एक्चुअल यूज़ केस ना होने की वजह से वो धीरे धीरे डाउन होते हैं। हाँ, उनका यूज़ केस बस इतना ही मान सकते हैं कि जब जब उस मैच के न्यूज़ इवेंट होंगे, जब जब उनके मैच होंगे तब तक वो टोकन बूम करेगा। तो ये सारे यूज़ केस के अलावा बाकी कोई एक्चुअल यूज़ केस इसके पीछे नहीं डाला जाता है। अब इस जो पर्टिकुलर टोकन की बात करें जिसका नाम होगा, जिसका कोड होगा P O R T, C M C coin market cap पर देखेंगे तो अभी वो नज़र आएगा आपको। तो यहाँ पर कुछ खास चीज़ें अभी मैं बता देता हूँ आपको। दो टोकन है और दोनों में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिटर्न लेना है उसके बारे में भी बताऊँगा। तो यहाँ पर चार दिन बचे हुए हैं, यानी कि तो यहाँ पर मेरे जो आप स्क्रीन देख रहे हैं यहाँ पर मुझे बता रहा है कि तेरह बी एन बी आप अल, आप अलाउड हैं इसमें स्टेक करने के लिए। कब स्टेक करने का मौका मिलेगा मुझे, सब चीज़ डिटेल में देखिए। यहाँ पर आपको सब्सक्रिप्शन पीरियड यानी कि 16 तारीख को 16/11/2021 को सुबह साढ़े ग्यारह बजे मुझे सब्सक्रिप्शन पीरियड में एंट्री करनी और अपने बी एन बी को कमिट करना है। एक बटन आएगा यहीं पर कमिट का, उसमें मैक्सिमम बी एन बी को क्लिक करेंगे, कमिट कर देंगे। तो दो बजकर तीस मिनट से लेकर तीन साढ़े तीन बजे तक का कैलकुलेशन पीरियड चलता है। उसके बाद साढ़े चार पाँच बजे जैसे भी उसका सारा पब्लिकली सेल के लिए अवेलेबल हो जाएगा, उसी समय आपको स्पॉट में वो मिल जाएगा। और हम जो इसमें टेक्निक निकालते हैं, मैं अपनी पर्सनल ट्रिक बता दूं, इस समय मैं क्या करता हूँ, उसी समय दो मिनट रुक कर उन सारे टोकन को सेल कर देता हूँ। जितने भी दस बीस तीस चालीस पचास जो भी टोकन मुझे मिलते हैं, सत्तर अस्सी सौ, उनको उसी समय सेल करके मैक्सिमम रिटर्न लेता हूँ। और फिर नेक्स्ट डे जब वो टोकन टॉप लूज़र में दिखने लगता है, टॉप गेनर में जाता है, उसी दिन सेम, थोड़ा सा मैं अलग लैंग्वेज बोल रहा हूँ, थोड़ा समझिए ध्यान से। ये जो एफ जो कमिट किया है मैंने, उसके बाद वो हमको रिवॉर्ड देते हैं। कमिट इसीलिए करते हैं हम लोग कि वो हमको एयर ड्रॉप जो देने वाले हैं वो दे। तो उस एयर ड्रॉप मिलने के बाद इमीडिएट दो तीन मिनट के बाद, क्योंकि Binance बहुत अच्छा स्पाइक लेता है, उस समय हम उसको सेल करते हैं। और नेक्स्ट दो दिन के बाद जब वही टोकन टॉप लूज़र में दिखने लगता है, या अगर नहीं पसंद है तो उसको इग्नोर ही कर देते हैं। तो ये सारे इश्यूज़ हैं Binance के साथ। अब हम बात करते हैं जो नेक्स्ट Binance का लॉन्च पैड पर एक टोकन अनाउंस हुआ था, मतलब कि लिस्ट हुआ था, कल पब्लिक सेल के लिए अवेलेबल हो गया था। तो वो उसको अगर आपको देखना है तो लॉन्च पैड पर जाएंगे और जहां पर लॉन्च पैड है उसके ठीक बगल में लॉन्च पूल का बटन है, उस लॉन्च पूल पर जाएंगे तब आपको नज़र आएगा। ये जो दूसरा कल लिस्ट हुआ था उसमें जो उसकी फार्मिंग चल रही है उस फार्मिंग के कैसे रिटर्न लेना है। तो उसके लिए फार्मिंग के लिए अगर आपको C Z C H Z token है तो यहाँ पर सिंपली स्टेक कर सकते हैं, नहीं है बी यू एस डी टी है तो यू एस डी टी को बी यू एस डी टी को स्टेक कर सकते हैं। और अगर आपके पास यू एस डी टी है तो सिंपल उसको सेल करेंगे U B U S D T के पेयर में, तो आपके पास हंड्रेड परसेंट वैल्यू का मिल जाएगा। कोई भी फीस चार्ज वगैरह डिडक्शन बहुत लंबा चौड़ा नहीं होगा। सिंपली आप यहाँ पर स्टेक कर सकते हैं अगर यू एस डी टी फ्री पड़ा है तो।
उसके बाद यहाँ पर हमने अपना बी जितना भी था वो स्टेक करके रखा है। जब उसका डेट आएगा तो यहाँ से अनस्टेक करके वहाँ पर कमिट कर देंगे। दोनों का रिटर्न इस तरह मल्टीपल रिटर्न लेना है, जितना कुछ ऐप में ईजिली बिना किसी रिस्क के अवेलेबल है। ये आराम से जब चाहें तब स्टेक करें, जब चाहें तब निकालें, बिल्कुल फ्री स्टेक है। तो ये ये इस टोकन में आपको सिटी टोकन मिलेगा। ये Binance का जो मल्टीपल फ़ायदा आप उठा सकते हैं, तो ये सारी चीज़ है। तो दोस्तों ये इस तरीके से आप करना है। बाकी मैंने बताया कि कैसे आपको रिटर्न लेना है। अच्छा हाँ, इस जो सिटी टोकन है उसके बारे में मुझे आपको चार्ट भी दिखाना था कि Binance का कुछ इश्यूज़ जो मैं अभी कह रहा था कि रिस्क रिस्क वाले चीज़ होती है Binance पर, तो आप यहाँ पर देखिए कल ये सिटी टोकन लॉन्च हुआ था। उसके बाद देखिए यहाँ पर दस डॉलर चौदह डॉलर में चलता हुआ टोकन एकदम से गया पच्चीस डॉलर पर। तो यहाँ पर एकदम से गया पच्चीस डॉलर, यानी कि दस ग्यारह डॉलर का फ़ायदा हुआ लोगों को। और उसके बाद जब लोगों को लगा कि हाँ अभी फ़ायदा हो रहा है, और यहाँ पर धीरे धीरे इतना भयंकर डंप हुआ और यहाँ पर फिर वापस से उसी प्राइस के आसपास आ गया, मतलब चौदह डॉलर से शुरू हुआ और वापस से सिर्फ पंद्रह डॉलर पर आके टिका। तो ये टॉप लूज़र टॉप गेनर एक ही दिन में पॉसिबल किसके साथ है? Binance के साथ, क्योंकि Binance पर इतना ज़्यादा पोटेंशियल है, बट उसके साथ साथ बहुत सारे समझदार लोग भी बैठे हुए हैं। तो दोनों चीज़ से एक ही समय में लड़ना होता है और वो सारे न्यूबीज़ जो नए नए लोग हैं वो नहीं समझ पाते हैं। तो इसलिए इस तरीके की कोई भी सेल होती है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा अगर आप समझदार हैं तो ही एंट्री लीजिए, नहीं तो दूर से सिर्फ देखिए कि क्या कुछ हो रहा है। तो दोस्तों ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और स्कैमर से बच के रहिए। हम अभी भी लगातार देख रहे हैं कि स्कैमर हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, हर एक ऑडियंस से पूछते हैं कि हाँ तुम्हारे को क्या इशू है, क्या इशू है। मतलब अभी वो बॉट की कंडीशन में नहीं है, अभी वो मैनुअल आदमी के तरीके से सवाल कर रहे हैं कि क्या कुछ दिक्कत है बताओ। तो आप सबको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना है, समझदारी से काम लेना है, किसी को भी एक रुपया हमारे नाम से कहीं भी नहीं भेजना, सब कुछ यहाँ पर फ्री है। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए।